नमस्कार साथियों, आज इस वीडियो में आप देखेंगे group d में जो सवाल पूछा गया था 22 अगस्त को, उस सवाल को इंक्लूड किया गया है। ये सवाल अगर आप थोड़ा प्रोसेस से बनाएंगे तो आपका टाइम किल हो सकता है। तो आज हम जो इसमें प्रोसेस बताएंगे वो काफ़ी शॉर्ट मेथड है, तो आप काफ़ी आसानी से कम समय में बना सकते हैं। तो इसमें देखिए बोला गया है कि जब x को जो है 10, 16, 22 तथा 32 में जोड़ा जाता है तो वे अनुपात में होते हैं, तो बताना है क्या x plus one तथा थ्री एक्स प्लस वन का मध्यानुपात। तो इसमें क्या करते हैं आप लोग कि पहले यहाँ तो लिखते होंगे दस प्लस एक्स बटा सोलह प्लस एक्स इक्वल टू बाईस प्लस एक्स बत्तीस प्लस एक्स। अब यहाँ से आप x का मान निकालते होंगे क्रॉस मल्टीप्लाई करके, तो इससे जो है आपका सॉल्यूशन काफ़ी लंबा हो जाता है। तो आज जो हम इसमें सीखेंगे एक नया मेथड जिससे कि हमारा सॉल्यूशन बहुत आसान हो जाएगा। तो देखिए इसमें हम क्या करेंगे, कंपोनेंडो एंड डिविडेंडो का फॉर्मूला लगाएंगे। ये क्या होता है, योगांतर निष्पत्ति। इसको हम कैसे सेट करते हैं ये पहले थोड़ा जान लेते हैं। जैसे हमारा समीकरण a बटा बी बराबर सी बटा डी के फॉर्मेट में है, तो कंपोनेंडो एंड डिविडेंडो कहता है, सी एंड डी मैंने कंपोनेंडो एंड डिविडेंडो कहता है कि आप जो है ए में नीचे वाले को भी जोड़ सकते हैं और ऊपर वाले में नीचे वाले को भी घटा सकते हैं। यही काम आप राइट साइड भी कर सकते हैं। सेम चीज़ ऊपर जोड़े तो सेम चीज़ नीचे घटाएं, इसमें भी वही चीज़ है। तो आप या तो ये आप एक काम कर सकते हैं या दूसरा काम ये भी आप कर सकते हैं, ऊपर वाला को ज्यों का त्यों रहने दीजिए और नीचे वाला में कुछ भी आप माइनस कर सकते हैं। तो नीचे वाला को ए में बी को घटा दिए, ऊपर वाला को कांस्टेंट रहने दिए, नीचे में सी में डी को घटा दिए। नीचे वाला यहाँ पे आप देखेंगे, यहाँ पे जो हम घटाएं ए माइनस बी, आप इसको बी माइनस ए भी घटा सकते हैं, यहाँ पर डी माइनस सी भी घटा सकते हैं। ठीक है, तो अब इसी फॉर्मेट पर हम इसको हल करेंगे, इस इक्वेशन को। देखिएगा कितना आसान हो जाता है। तो हम जो है इसके बाद अब क्या करेंगे, यहाँ देखिए ऊपर वाला को कांस्टेंट रखेंगे, अर्थात टेन प्लस एक्स को कांस्टेंट रखें। नीचे में क्या करना है, ऊपर वाले और नीचे वाले को घटा कर लिखना है। तो जब घटाएंगे तो एक्स एक्स कट जाएगा, दस में से सोलह जाएगा, अर्थात सोलह में से दस जाएगा तो छः बच जाएगा आपका, ये चिन्ह प्लस है, इक्वल टू। अब इसमें भी ऊपर वाला का कांस्टेंट रखेंगे, कांस्टेंट रख दिए, नीचे वाले को जो है घटा कर लिखेंगे तो बत्तीस में से बाईस जाएगा तो आपका दस बच जाएगा और एक्स में एक्स कट जाएगा तो आपका यहाँ दस बच जाएगा। ठीक है, यहाँ से आप इसको छः और दस को काट सकते हैं, दो पचे दस, दो तिरिक छः। अब देखिए यहाँ से क्या हो गया आपका, पाँच से दस से गुना होगा क्रॉस मल्टीप्लाई, यहाँ पचास हो जाएगा और पाँच एक्स हो जाएगा, इधर से तीन एक्स हो जाएगा, तो आपका घटने के बाद आएगा दो एक्स, इधर से होगा बाईस तिया छियासठ, तो आपका इधर कितना बच गया सोलह, तो दो एक्स बराबर क्या हो गया सोलह। ठीक है, अब इसे थोड़ा मिटा देते हैं। अब देखिए यहाँ से आपका जो है एक्स का मान आ गया आपका आठ, टू एक्स का मान सोलह आया तो एक्स का मान कितना हो गया आपका आठ। अब देखिए बोला क्या गया है, एक्स प्लस वन और थ्री एक्स प्लस वन का मध्यानुपाती बताना है। तो एक्स के जगह आप पहले आठ रखेंगे तो कितना हो जाएगा, यहाँ पे जब आप मान रखेंगे तो नाइन हो जाएगा, और इसका जब मान रखेंगे तो आठ या चौबीस है पच्चीस। अब इसका मध्यानुपाती निकालेंगे तो क्या आएगा आपका, मध्यानुपाती क्या होता है, रूट अंडर ए बी, अर्थात नौ को और पच्चीस को आपस में गुना कर देंगे तो आपका आंसर क्या आएगा, नौ का वर्गमूल तीन आ गया, पच्चीस का वर्गमूल पाँच आ गया, यहाँ से आपको क्या मिल गया पंद्रह। तो हमारा जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। उम्मीद है कि आप इस मेथड से आसानी से सीख गए होंगे। एग्जाम में आपका ये काफ़ी वक्त बचा देगा। अगर आप इस सवाल को हल करेंगे यहाँ से इस इक्वेशन को, तो आपका x का स्क्वायर के फॉर्मेट में आएगा समीकरण, जो कि काफ़ी वक्त लगाएगा। तो आप उस प्रोसेस से मत बनाएं, ये प्रोसेस से बनाएं। अब चलते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। देखिए नेक्स्ट सवाल में ये आपका सवाल रेकरिंग वाला पूछा गया था। तो रिकरिंग वाले सवाल में हम क्या करते हैं, जीरो पॉइंट फाइव सेवन पर रेकरिंग है अर्थात बारह है, तो बोला गया इसका मान बताओ। तो इसमें हम क्या करेंगे, जितना डिजिट दिया रहेगा पूरा का पूरा लिख देंगे। यहाँ देखिए आपका फाइव सेवन है, संतावन है, संतावन लिख दिए। और नीचे में जो है जिसके ऊपर में रेकरिंग होता है उसके बदले जो है हम नाइन डालते हैं, नाइन दे दिए। और जिसके बदले में रेकरिंग नहीं होता है अर्थात ओपन होता है उसके लिए हम जीरो डालते हैं। तो यहाँ पर एक डिजिट पर ही विदाउट रेकरिंग है तो एक जीरो डालेंगे, तो इसका जो आंसर हो जाएगा यही हमारा आंसर हो जाएगा संतावन बटे नब्बे।
ठीक है, इसी तरह का हम एक दो सवाल और ले लेते हैं, जिससे आपको जो है अगर और भी इससे एक्स्ट्रा पूछ लिया जाए अलग तरह का, तो आप उस सवाल को भी आसानी से बना सकते हैं। जैसे ये सवाल देखिए आप, टू पॉइंट वन थ्री और सिक्स पर रेकरिंग है, इसका मान बताना है, तो आप किस तरह से बताएंगे। इसमें देखिए जो पॉइंट वाला टर्म है उसको आप अलग कर दीजिए, यहाँ टू लिख दिए, पॉइंट के जगह पर हम प्लस दे देते हैं और यहाँ बचा वन थ्री सिक्स ऊपर रेकरिंग। ठीक है, टू को ज्यों को त्यों उतार दिए प्लस, अब देखिए इसका हम काम करेंगे इतने दूर तक। इसमें देखिए कितना एक सौ छत्तीस है, पूरा का पूरा लिख दीजिए, एक सौ छत्तीस लिख दिए। और इसमें जिस पर रेकरिंग नहीं था उसको घटा के लिखिए, घटा दिए एक, चूँकि एक पर रेकरिंग नहीं था। अब नीचे में क्या लिखेंगे, तो ये नीचे में देखिए आपका यहाँ पे जो है तीन डिजिट था, जिस पर कि दो पर ही रेकरिंग था, तो दो जितना पर रेकरिंग उतना नौ, और जिस पर रेकरिंग नहीं उसके बदले जीरो। अब इसको आप हल कर दीजिए, तो इसको जब आप हल करेंगे तो आपका कितना आ जाएगा, यहाँ से दो आ जाएगा, प्लस एक सौ छत्तीस में एक जाएगा तो एक सौ पैंतीस आ जाएगा, बटे नौ सौ नब्बे होगा। इसको जब आप हल करेंगे तो आएगा दो पूर्णांक तीन बटे बाईस। ठीक है, एक सवाल और देख लेते हैं इसी तरह का, कितने अंकों पर रेकरिंग दिया गया है। सबसे पहले तो आप सबको लिख दीजिए, थ्री सेवन फाइव लिख दिए। अब इसमें वैसे डिजिट को घटाना है जिस पर रेकरिंग नहीं था। यहाँ सिर्फ देखिए पाँच पर ही पॉइंट है, अर्थात रेकरिंग है, तीन और सात पे नहीं है, इसको आप क्या करिए घटा दीजिए। नीचे में जो आप लिखेंगे तो पॉइंट देखेंगे अर्थात रेकरिंग देखेंगे कितने अंकों पर है। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि एक ही अंकों पर है जो कि पाँच पर है, तो इसके बदले नौ लिखेंगे। बाकी अंकों पे रेकरिंग नहीं है तो इसके बदले क्या लिखेंगे जीरो, जितना अंक उतना जीरो उतना जीरो। अब इसको आप हल कर लेंगे, तीन सौ पचहत्तर में सैंतीस घटाएंगे तो कितना आएगा आपका, आठ सात पंद्रह, यहाँ से आ जाएगा आपका तैंतीस बटे नौ सौ। अब इसको जब आप काटेंगे तो कितना आएगा, एक सौ उनहत्तर बटे चार सौ पचास। यही हमारा सही उत्तर है। उम्मीद है कि आपको ये सवाल समझ में आ गया होगा। आगे हम आपके पास आएंगे, जब भी एग्ज़ाम में पूछा जाएगा सवाल उसको हम कोशिश करेंगे कि आप तक पहुंचाएं। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।